देखते हैं सिक्सटी नंबर, हमें इंटीग्रल निकालना है x square sine inverse x by में वन माइनस एक्स स्क्वायर का power three by two d x. ठीक है, हम लोग काम करते हैं, इसमें पुट करते हैं साइन इनवर्स एक्स को टी, इसे यहाँ से हमें एक्स का वैल्यू क्या मिल जाएगा, साइन टी। चलिए इसे डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं with respect to one by root under one minus x square equal to में डी टी और बाई में डी एक्स, यानी हो जाएगा d x by one minus x square का power one by two t equal to में डी टी, ये हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब इसके बाद हम लोग देखते हैं, यहाँ पर एक्स स्क्वायर के जगह पे क्या आ जाएगा, sine square t, sine inverse x क्या है आपका टी है, और यहाँ पे आ जाएगा आपका d x by d x by यहाँ वन माइनस एक्स स्क्वायर का पावर वन बाई टू हो जाएगा डी टी। ठीक है, एक काम करते हैं, पहले मैं इसको सजा लेता हूँ और फिर मैं पुट करूंगा। ठीक है ना, इस तरह से आपको समझ में नहीं आएगा। X square sine inverse x, अच्छा बाई में root under one minus x square कर दो, या फिर आप ऐसे लिखो ना, one minus x square into में d x by one minus x square का power one by two, power में थ्री बाई टू है तो ऐसे लिख सकते हैं ना जी, अलग अलग। चलिए देखिए अब पुट करो, आसानी से समझ में आएगा। एक्स स्क्वायर के जगह पर यहाँ पर sine square t, sine inverse x आपका टी हो जाएगा, डी एक्स बाई ये आपका ये डी टी आ जाएगा, और नीचे बाई में वन माइनस का एक्स स्क्वायर, एक्स के जगह पे यहाँ पे साइन टी है तो साइन स्क्वायर टी, यानी integral of t sine square t और बटा में यहाँ पर cos square t d t, यानी आ जाएगा यहाँ पर integral of t tan square t d t. अच्छा इसको सेक में बदल दे क्या, sec square t minus one d t, अलग अलग कर देते हैं, integral of t sec square t d t और minus integral of t d t. चलिए अब you into we पे यहाँ इंटीग्रल निकालते हैं इसका, तो t integral of sec square t d t minus integral देखें derivative of t with respect to t integral of sec square t d t, ठीक है, और ये आपका डी टी माइनस इसका टी स्क्वायर बाई टू, ठीक है। अच्छा अब आगे देखते हैं क्या हो जाएगा, t integral of sec square का यहाँ पर क्या हो जाएगा, टेन हो जाएगा, टेन टी माइनस इंटीग्रल यहाँ वन इंटू में यहाँ पे हो जाएगा टेन टी डी टी और माइनस का टी स्क्वायर बाई टू, ठीक है। अगले स्टेप में देखिए यहाँ टी टेन टी, ठीक है, और माइनस यहाँ पे देख रहे हैं टेन टी है तो इसका माइनस का माइनस का आपका हो जाएगा log cos x cos t, या सेक में भी कर सकते थे, और माइनस का टी स्क्वायर बाई टू है।
माइनस का टी स्क्वायर बाई टू है, ठीक है, और प्लस में सी, यानी आ जाएगा यहाँ पे टी टेन टी, ठीक है, प्लस का लॉग कॉस टी और माइनस का t square by two plus C. अब यहाँ टी का वैल्यू रख देते हैं, और टी का वैल्यू हमारे पास ऊपर देख लीजिए क्या होगा, टी का वैल्यू, टी का वैल्यू साइन इनवर्स एक्स है, टी का वैल्यू साइन इनवर्स एक्स है, यानी अब यहाँ पर, और यानी कि हम ये भी लिख सकते हैं कि साइन टी जो होगा एक्स के बराबर होगा, इसको साइन में करना होगा ना जी। चलिए देखते हैं क्या होता है। टी साइन टी बटा में कॉस टी करेंगे तो कॉस को आप रूट अंडर वन माइनस का साइन स्क्वायर टी कर दो, प्लस में लॉग कॉस है तो रूट क्या हो जाएगा, रूट अंडर वन माइनस का साइन स्क्वायर टी कर देते हैं, माइनस ये टी का वैल्यू हमारे पास है, ठीक है। अब देखिए रखेंगे टी के जगह पर साइन इनवर्स एक्स, ये तो साइन इनवर्स एक्स हो जाएगा। यहाँ पे देखिए साइन टी के जगह पे एक्स बाई में रूट अंडर वन माइनस यहाँ पर आ जाएगा आपका एक्स का स्क्वायर, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। प्लस का लॉग यहाँ पर देखिए रूट अंडर वन माइनस का एक्स का स्क्वायर माइनस इस जगह पे टी की जगह पे साइन इनवर्स, यहाँ one by two sine inverse x का स्क्वायर प्लस सी। एक काम कर सकते हैं, यहाँ से रूट हटाएँगे तो पावर में वन बाई टू लग जाएगा, x sine inverse x by में root under one minus x square plus का लॉग यहाँ पर हो जाएगा वन माइनस एक्स स्क्वायर का पावर वन बाई टू और minus one by two sine inverse x का स्क्वायर प्लस यानी ये पावर नीचे आ जाएगा यहाँ पे एक्स साइन इनवर्स बाई में root under one minus x square plus का one by two log one minus x square और यहाँ माइनस का one by two sine inverse x का स्क्वायर और प्लस सी, ये आपका आंसर हो जाएगा। एक काम करते हैं, आज की क्लास में इतना ही, एक्सरसाइज कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट वीडियो में आते हैं। आपको हमारे तीन चैनलों को सब्सक्राइब करना होगा। पहला है पाथ फाइंडर क्लासेस छपरा, दूसरा है आपके पास भारती भवन रविकांत सर, रविकांत सर, और तीसरा चैनल है Ravikant sir R D Sharma solution, R D Sharma solution. तीनों चैनलों को सब्सक्राइब कर लेंगे। इससे रिलेटेड वीडियो के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में, इससे रिलेटेड नोट्स के लिए गूगल पे जाकर सर्च करेंगे W W W dot Ravikant sir dot in और यहाँ जाकर आप सभी क्लासेस के नोट्स उनके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। इंस्टाग्राम और फेसबुक पर जाकर पाथ फाइंडर क्लासेस छपरा को लाइक एंड फॉलो करना नहीं भूलेंगे। Thanks for watching the video. Comment करके जरूर बताएँ कि हमारे चैनल के वीडियोज आप सभी को कैसे लगते हैं। Thanks for watching.